गाईज अगर आपने हमारे सोलर सिस्टम के प्लैनेट्स को बड़ी ध्यान से देखा है तो आपने जुपिटर के ओपर ये लाल धबा जरूर देखा होगा पर मेरा सवाल ये है कि आखिर ये लाल धबा है क्या नहीं ये कोई लाल चटान नहीं है बलकि ये साड़े 300 सालो तक जी आप ठीक सुन रहे हैं साड़े 300 सालो तक एक्टिव रहने वाला एक तुफान है और इस तुफान का साइज इतना बड़ा है कि इसमें हमारी धर्ती तक की पूरी समा सकती है गाईज ये humans की जानकारी के हिसाब से अब तक का सबसे लंबा एक्टिव रहने वाला तुफान है अर्थ पर 1994 में हैरीकिन जोन्स नामक एक तुफान आया था जो की मात्र 31 दिनों तक ही एक्टिव था जबकि ये तुफान साड़े 300 सालों से जुपिटर क के ऊपर एक्टिव है काईज आपको एक्ट जानके कैसा लगा चैट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे में वीडियो के लिए यूट्यूब पे हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा